हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। इसे हम अपनी नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। यू हैंग दिखाया जाता है जिससे रिपोर्टर्स पूछ रहे होते हैं कि आपकी क्या ये सिस्टर लगती है सच में। यू हैंग शादी की तरफ देखते हुए कहने लगता है कि हाँ वो मेरी सिस्टर है और किसी ने मेरी सिस्टर को तंग करने की कोशिश की ना, फिर देखना। और शादी सिस्टर सुनने के बाद तो बिल्कुल ही शौक हो जाती है कि इसने मुझे सिस्टर कैसे बोल दिया। फिर मुरान कहने लगता है कि मेरी कंपनी एक न्यू कंपनी के लॉन्च के लिए एक मीटिंग रख लिया, तो आप वहाँ पर आकर मुझसे क्वेश्चनिंग वगैरह कर सकते हैं, मैं वहाँ पर आपके सारे सवालों का जवाब दूंगा। ये कहकर वो शादी को अपने साथ वहाँ से ले जाता है। यू हैंग को बाद में होश आती है कि शादी तो उसके पास से जा रही है और फिर वो आगे शादी के पास जाने की कोशिश करता है पर रिपोर्टर्स उसको आगे नहीं जाने दे रहे होते। और मुरान जो शादी को अपने ही घर पर ले आता है, उसके घर पर पहले से ही टियान आई होती है और टियान कहने लगती है कि तुम शादी हो ना, तुम्हारा मुरान काफी ज्यादा नेम लेता था, तो मुझे नहीं पता था कि तुम मुझे इस कंडीशन में मिलोगी। फिर वो अपना नेम बताते हुए शादी के आगे हाथ करती है और शादी भी उसे हैंडशेक करके अपना नेम बताती है। मुरान तियान से कहने लगता है कि तियान तुम अभी यहाँ से चली जाओ, शादी अभी किसी से बात करने की कंडीशन में नहीं है। मुरान की ये बात सुनकर टियान कहती है कि शादी फिर कभी तुमसे मुलाकात होगी। और यू हैंग दिखाया जाता है जो अपने घर पर आ जाता है और उससे लियो यान कहने लगता है कि तुमने ये क्यों कहा कि शादी तुम्हारी सिस्टर है, तुमने अगर ऐसा उसको बचाने के लिए किया है ना तो मैं यही बात बोलूंगा कि तुमने ठीक नहीं किया, तुम्हें उसे अपनी सिस्टर नहीं बोलना चाहिए था। और अब आप क्या उसको जाकर रोकेंगे नहीं? यू हैंग कहने लगता है कि नहीं मैं अब नहीं रोकूंगा, उसकी मर्जी वो जो मर्जी करे, वो जहाँ मर्जी रहे। पर लियो यान नहीं मानता, कहने लगता है कि मेरे साथ चलो, हम शादी को अभी के अभी लेकर आएंगे। पर यू हैंग नहीं जाता, कहता है कि तुम भी यहाँ से चले जाओ, मैं थोड़ा टाइम अकेले रहना चाहता हूँ। और शादी मुरान के साथ दिखाई जाती, मुरान उसको उसके रूम में ले जाता है जो उसने शादी के लिए तैयार किया हुआ था। शादी वहाँ जाके कहती है कि मुरान तुम यहाँ से प्लीज चले जाओगे क्योंकि मैं थोड़ा टाइम अकेले रहना चाहती हूँ। मुरान कहता है कि हाँ तुम रह सकती हो, क्यों नहीं। फिर शादी बैठ कर रोने लगती है, कहने लगती है कि यू हैंग ने मुझे अपनी सिस्टर क्यों बना लिया, क्या मेरी उसके सामने एक सिस्टर की वैल्यू थी, उसने मेरे बारे में कभी कुछ और नहीं सोचा। ये कहते हुए रो रही होती है तो मुरान उसको चुप करवाने लगता है, कहने लगता है कि तुम्हें परेशान नहीं होना, वो अच्छा इंसान नहीं था जो सबके सामने तुम्हें ऐसे कह के चला गया, मैं तुम्हारे पास हूँ ना, हमेशा मैं तुम्हारी साइड पर रहूंगा। शादी कहने लगती है कि उसने मुझसे झूठ क्यों बोला, क्यों ऐसा किया उसने। मुरान कहता है कि कोई बात नहीं, अब तुम यहाँ पर आ गई हो ना, अब तुम उसके घर पर मत जाना। शादी कहने लगती है कि मुरान मुझे यहाँ दर्द हो रहा है जो उसने मेरे साथ किया उस सब के बाद। फिर मुरान उसको चुप करवाने लगता है और दूसरी तरफ यूहैंग दिखाया जाता है जिसको हर जगह पर सिर्फ शादी याद आ रही होती है कि शादी यहाँ पर खड़ी हुई थी, शादी यहाँ पर ये काम कर रही होती थी। बस इसी मेमोरीज को याद करते हुए यूहैंग स्माइल पास कर रहा होता है। और मुरान के घर पर बिंग दिखाई जाती है जो शादी से मिलने के लिए आती है, पर मुरान उसको अंदर नहीं जाने दे रहा होता और कह रहा होता है कि उसको थोड़ा टाइम अकेले रहना है, तुम जाकर उसको डिस्टर्ब कर दोगी। पर बिंग नहीं रोक रही होती और कहती है कि मैं तो जाऊंगी, और तुम एक बात बताओ, तुम कौन होते हो शादी के बॉयफ्रेंड बनने वाले, तुम्हें पता है ना शादी तुम्हें स्कूल से लेकर रिजेक्ट कर रही है और अब तुमने सारी मीडिया के सामने उसको अपनी गर्लफ्रेंड बना लिया है। ये कहकर वो शादी के रूम में चली जाती है। शादी जहाँ पर अकेली बैठी होती है, मुरान उसको आकर रोकने लगता है। बिंग कहने लगती है कि मुरान तुम यहाँ से चले जाओ, अगर तुम यहाँ से ना गए ना तो हमारी दोस्ती यहीं पर खत्म हो जाएगी। मुरान बिंग की ये बात सुनकर वहाँ से चला जाता है और फिर बिंग शादी के पास जाकर बैठ जाती है और कहने लगती है कि मुझसे नाराज मत हो शादी, अगर मुझे यू हैंग ने नहीं मना किया होता ना तो मैं तुम्हें ये बात सबसे पहले बता देती। तुम्हें पता है ना तुम मेरे लिए कितनी इंपॉर्टेंट हो। शादी कहने लगती है कि मैं तुमसे नाराज नहीं हूँ। बिंग कहती है कि अगर तुमने मुझे मारना है ना तुम मार सकते हो, तुम मुझे बातें सुना सकते हो, तुम कुछ भी कर सकते हो, पर मुझसे नाराज नहीं होना। प्लीज मुझसे पहले जैसी हो जाओ और मैं प्रॉमिस करती हूँ तुम्हें हर बात पहले आकर बताया करूंगी। फिर शादी बिंग को माफ कर देती है। ये देखकर बिंग शादी के गले लगते हुए कहने लगती है कि तुम कितनी अच्छी हो ना शादी, और तुम यहाँ पर क्यों आ गई यू हैंग के घर से? तुम इस मुरान के घर पर रहोगी, तुम्हें चाहिए कि तुम यू हैंग के घर पर वापस चली जाओ। पीछे ये सब बातें मुरान सुन रहा होता है, उसे कहने लगता है कि तुमने फ्रूट खाना है तो खाओ और फिर यहाँ से चली जाओ। बिंग उठकर वहाँ से नहीं जा रही होती तो मुरान उसको पकड़ के वहाँ से लेकर जाता है और यू हैंग जो घर पर बैठा होता है, यू हैंग को लग रहा होता है कि डोर पर शादी आई है, इसलिए वो सेट वगैरह होने लगते हैं। इतने में लियोयान की आवाज आ जाती है कि बॉस डोर ओपन करे। यू हैंग जब उसकी आवाज सुनता है उसको बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगता और उनका जाके डोर ओपन करके अपने पौधों पर जाकर पानी देने लगता है। बिंग और लियोयान तो बस उसे देख रहे होते हैं कि इसको क्या हो गया है और आकर उसके पास कहने लगते हैं कि तुम्हें पता है शादी जब से यहाँ से गई है ना तब से ये घर बिल्कुल सुनसान सा हो गया है। बिंग भी कहने लगती है कि हाँ ये बिल्कुल ठीक कह रहा है और आज तो मैं शादी के पास से होकर आई हूँ। शादी कह रही थी कि मैं तो बिल्कुल भी नहीं यू हैंग के घर पर जाऊंगी। जब मैंने उसे कहा कि तुम्हें जाना चाहिए तो उसने तो मुझे साफ मना कर दिया। लियो यान कहने लगता है कि यू हैंग तुम उसे सॉरी क्यों नहीं कर लेते, तुम जाकर उसको घर ले आओ, वो आ जाएगी मुझे पता है। और देखो अगर वो उस लड़के के घर पर रही ना तो वो लड़का उससे प्यार कर लेगा और शादी को भी उससे प्यार हो सकता है, तो दोनों का एक साथ रहना बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। यू हैंग तो बिल्कुल ही चुप होता है और शादी दिखाई जाती है जो अभी तक अपने रूम में होती है। मुरान उसके पास कुछ चीजें लेकर आता है पर शादी तो उन चीजों को देख भी नहीं रही होती क्योंकि शादी कुछ और ही सोच रही थी। मुरान पहले तो उसे बुलाने के बाद कहने लगता है कि शादी क्या तुम यू हैंग के बारे में सोच रही थी? शादी कहने लगती कि नहीं नहीं मैं तो नहीं उसके बारे में सोच रही थी, बल्कि मैं तो पता नहीं क्या सोच रही थी। और हाँ मुझे याद आई यू हैंग के घर पर मेरी काफी चीजें पड़ी हुई हैं तो मैं उसके घर से पहले अपनी चीजें ले आऊं। मुरान जब उसकी ये बात सुनता है तो कहने लगता है कि मैं तुम्हें लेकर जाता हूँ, बल्कि मैं ले आता हूँ। शादी कहने लगती है नहीं नहीं मैं खुद ले आऊंगी और तुम्हें भी मेरे साथ जाने की जरूरत नहीं है। फिर भी मुरान कहता है कि अच्छा ठीक है मैं तुम्हारे साथ जाता हूँ, तुम्हारा नीचे वेट करूंगा। फिर शादी उसको ले जाती है और घर पर यू हैंग के सामने ही बिंग और लियो यान एक प्लान बना रहे होते हैं शादी को यहाँ पर रोकने का। वो सोचे होते हैं कि जैसे ही शादी यहाँ पर आएगी ना तो यू हैंग को सिर्फ एक Drama क्रिएट करना है कि वो बीमार हो गया है। शादी का दिल बहुत नरम है, देखना वो यहाँ पर रह जाएगी। और नीचे शादी दिखाई जाती है जो मुरान के साथ यू हैंग की बिल्डिंग के बाहर आ जाती है और मुरान उसे कहने लगता है कि शादी क्या तुम पक्की बात है अंदर से बाहर आओगी ना? शादी कहती है कि हाँ मैंने कुछ चीजें लेनी है, मैं आ जाऊंगी। मुरान को बिल्कुल भी नहीं यकीन आ रहा होता कि शादी वापस आएगी। और जब शादी डोर का पासवर्ड लगाकर डोर को ओपन करती किसी को भी नहीं पता लगता, वो तो सिर्फ अपने प्लान के बारे में सोचे होते हैं। और शादी को भी उनके प्लान का पता लग चुका था। शादी उनकी बातें सुनने के बाद कहती है कि हाँ मैंने कब कहा कि मैं यहाँ पर रहूंगी, मैं अब यहाँ पर कभी भी नहीं आऊंगी, मैं अपना सामान लेने आई हूँ, यहाँ से चली जाऊंगी लेकर। और अपने रूम में चीजें लेने के लिए पहुंच जाती है। बिंग और लियोयान भी उसके पीछे पीछे आ जाते हैं। बिंग तो शादी को रोकने लगती है और कहने लगती है कि शादी तुम्हारे जाने के बाद तो लियोयान ने कुछ भी नहीं खाया। पर शादी बिल्कुल भी नहीं रुक रही होती है, कह रही होती है कि मुरान मेरा नीचे वेट कर रहा है तो मैं उसको ज्यादा वेट नहीं करवाना चाहती।
उसकी ये बात सुनकर बिंग ऊंचा सा बोलने लगते हैं कि मुरान इसका नीचे वेट कर रहा ताकि यू हैंग उसकी बात को सुन ले। और शादी जब चीजें वगैरह लेने के बाद वहाँ से जाने लगती है तो वो दोनों उसको रोक लेते हैं और लियू यान जाकर यू हैंग से कहने लगता है कि प्लीज शादी को रोक लो ना। यू हैंग पहले तो नहीं बोल रहा होता, काफी ज्यादा लियू यान के बोलने पर लियू यान कहता है कि उसकी मर्जी ना, उसने जहाँ रहना वो रह ले। शादी उसकी ये बात सुनकर गुस्से से वहाँ से चली जाती है और मुरान जो नीचे वेट कर रहा था उसको बिल्कुल भी यकीन नहीं था और शादी को देखकर वो शादी को गले ही लगा लेता, कहने लगते कि मुझे नहीं पता था कि तुम आ जाओगी। और यू हैंग के पास बिंग और लियू यान दोनों बैठे होते हैं। लियू यान कहने लगता है कि यू हैंग तुम्हारे माइंड में क्या चल रहा है, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा, मेरी तो बस हो गई है। और बिंग भी कहने लगती है कि हाँ मैंने भी गिव अप कर दिया है, अब मुझसे भी ये बर्दाश्त नहीं हो रहा, चलो लियू यान हम यहाँ से चलते हैं। ये कहकर दोनों ही वहाँ से चले जाते हैं। और मुरान दिखाया जाता है जिसने तियान को भी अपने घर पर शादी के साथ डिनर करने के लिए बुलाया होता है। और तीनों जब बातें कर रहे होते हैं तो मुरान कहने लगता है कि शादी मेरे पास तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है। चुटकी बजाते ही वहाँ की सब लाइट्स ऑफ हो जाती है। ये देखकर शादी को लगता है कि हर जगह की लाइट ऑफ हो गई है। वो जल्दी से बाहर की तरफ जाने लगती है कि यू हैंग को डर लग रहा होगा, पर वो जैसे ही बाहर देखती है बाहर तो लाइट्स ऑन होती है। ये देखकर वो वहीं रुक जाती है और शादी का सरप्राइज आगे से आ रहा होता है। मुरान कहने लगता है कि शादी के मैंने तुम्हारे लिए प्रिपेयर किया है। शादी उसको देखते हुए सोचने लगते हैं कि आपको अगर किसी की आदत हो जाए ना तो ये बहुत ज्यादा तकलीफ देती है। और यू हैंग लियूयान के साथ दिखाया जाता है। तभी यू हैंग को एक कॉल आती है और वो जिससे उस बच्चे का पता करवा रहा था वो बताते हैं कि उस लड़की का नेम शादी है। ये नेम सुनकर यू हैंग कहने लगता है कि आपने क्या बोला। वो कहता है कि उस लड़की का नेम शादी है। ये सुनते साथ ही यू हैंग शादी की तरफ भागता है और यहीं पर हमारा ये पार्ट भी खत्म हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।